Hello guys, welcome to daily current capsule. This is Divyansh और आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जनवरी मंथ की current affairs का अगला पार्ट। दो पार्ट ऑलरेडी आ चुके हैं जनवरी 2024 के और ये तीसरा पार्ट है। So without any further delay इस वीडियो को भी हम स्टार्ट करते हैं। Pooja Dhanda suspended for one year by NADA is related to which sport? पहले नाडा के बारे में बात करते हैं। नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी, इसे 2005 में बनाया गया था और इसके हेडक्वार्टर आपको मिलेंगे दिल्ली में। इससे बड़ी एक ऑर्गेनाइजेशन है वाडा, वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी, जिसके हेडक्वार्टर हैं मॉन्ट्रियल कनाडा में। और इस क्वेश्चन में जिनका जिक्र किया गया है पूजा ढांडा, वो एक रेसलर हैं और उन्हें नाडा ने एक साल के लिए सस्पेंड कर दिया है। Who has launched FEAST software? सबसे पहले आपको फीस्ट की फुल फॉर्म पता होनी चाहिए, finite element analysis of structure. ये सॉफ्टवेयर बनाया है इसरो ने, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, जिसके हेडक्वार्टर हैं बेंगलुरु में, और इसे बनाया गया था 15 अगस्त 1969 में। आज के टाइम में इसके चीफ हैं एस सोमनाथ। और ये सॉफ्टवेयर जो इन्होंने बनाया है फीस्ट, इसका काम होगा जब रॉकेट, एयरक्राफ्ट या सैटेलाइट्स ही बनाते हैं उस टाइम अलग-अलग एलिमेंट्स को एनालिसिस करके ये सॉफ्टवेयर बताएगा कि ये सर्टेन टेम्परेचर और प्रेशर पर कैसे रिएक्ट करेंगे। ये इस सॉफ्टवेयर का काम होगा। Which forces has unveiled the new design of shoulder plates of admirals? अब इजी क्वेश्चन है क्योंकि यहाँ पर एडमिरल बोल दिया है तो एडमिरल तो नेवी में ही होते हैं। ऑफिसर्स के कंधों पे जो बैज लगा होता है उसे एपोलेट्स बोलते हैं। उसमें इन्होंने चेंजेस किए हैं। अभी जैसे थोड़े टाइम पहले नेवी का फ्लैग भी चेंज हुआ था, ब्रिटिश कॉलोनियल एरा का जो वो फ्लैग था उसे हटा के नया फ्लैग आया था। वैसे ही जो भी छोटी मोटी चीज़ें रह गई थी कॉलोनियल एरा की, उन्हें भी धीरे धीरे करके हटाया जा रहा है। और ये जो नया डिज़ाइन है एपोलेट्स का, उसकी इंस्पिरेशन भी छत्रपति शिवाजी से ही ली गई है। आज के टाइम में india के नेवल चीफ हैं एडमिरल आर हरि कुमार। साथ ही आर्मी के और एयरफोर्स के भी चीफ देख लीजिए। आर्मी चीफ हैं मनोज पांडे और एयरफोर्स के चीफ हैं V R Chaudhari. Where will the country's first submarine tourism start? ये गुजरात गवर्नमेंट और मझगांव डॉक लिमिटेड, इन दोनों का जॉइंट वेंचर है और ये दोनों मिलकर india में पहली बार सबमरीन टूरिज्म को इंट्रोड्यूस करेंगे। गुजरात में एक जगह है द्वारका, जिसे माना जाता है कि वो भगवान कृष्ण की नगरी थी, जो आज के टाइम में बिल्कुल सबमर्ज्ड हो चुकी है पानी के नीचे। तो वहाँ पर सबमरीन के थ्रू 30 पैसेंजर्स को एक बारी में ले जाया जाएगा और ये कोशिश करेंगे कि इस साल 2024 में दिवाली तक इसे स्टार्ट कर दें। गुजरात के सीएम हैं भूपेंद्र भाई पटेल और यहाँ के गवर्नर हैं आचार्य देवव्रत।
Which sport is being introduced in Khelo India Youth Games 2024? 2024 में खेलो इंडिया यूथ गेम्स तमिलनाडु में होस्ट किए गए थे। तमिलनाडु में भी मेनली चार सिटीज़ में, चेन्नई, मदुरई, त्रिची और कोयम्बतूर, यहाँ पर इन्हें होस्ट किया गया था, जिसमें 5600 से ज़्यादा एथलीट्स ने इसमें पार्टिसिपेट किया था। इसमें पहली बार स्क्वैश को इंट्रोड्यूस किया गया है। इससे पहले स्क्वैश नहीं खेला जाता था खेलो इंडिया यूथ गेम्स में, लेकिन इस बार इसे इंट्रोड्यूस किया गया है। और इसके पॉइंट्स टेबल में नंबर वन पे रहा है महाराष्ट्र, जिसके टोटल 158 मेडल्स हैं, 57 गोल्ड मेडल जीते थे इन्होंने। सेकंड नंबर पे है हरियाणा, 103 मेडल्स हैं उनके, और थर्ड नंबर पर आया है तमिलनाडु 98 मेडल्स के साथ। Who has been appointed as the new spokesperson of the Ministry of External Affairs? Ministry of External Affairs जो बहुत इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्री होती है, और आज के टाइम में इसके मिनिस्टर हैं डॉक्टर एस जयशंकर, डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर। इनकी ही मिनिस्ट्री में नए स्पोक्स पर्सन को अपॉइंट किया गया है जिनका नाम है रणधीर जायसवाल। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन है जिनका नाम आपको याद होना चाहिए। इनसे पहले थे अरिंदम बागची, वो भी बहुत न्यूज़ में रहते थे और कई बार उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस भी आ चुके हैं। अब उनकी जगह रणधीर जायसवाल आ गए हैं, तो इनका नाम भी याद रखना। Which is the first European country to issue digital schengen visa? सबसे पहले आपको कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए इसका, schengen visa होता क्या है। तो सपोज करो आप जैसे किसी देश में जाते हो तो आपको वीज़ा लेना पड़ता है, वो कंट्री आपको अलाउ करती है वीज़ा को, तो आप उस देश में जा सकते हो। जैसे कि मैंने यूएसए का वीज़ा लिया तो मैं उस वीज़ा पे सिर्फ यूएसए जा सकता हूँ, कनाडा नहीं जा सकता। कनाडा के लिए मेरे को सेपरेट वीज़ा कनाडा से लेना पड़ेगा। लेकिन schengen visa एक ऐसा वीज़ा है जिसमें यूरोप की 29 कंट्रीज़ इंक्लूड होती हैं। मतलब मुझे अगर यूरोप के किसी एक देश में जाना है और मुझे schengen visa मिल जाता है तो मैं उन बाकी देशों में भी जा सकता हूँ, मुझे सेपरेटली उन सबसे वीज़ा लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये होता है schengen visa. और इसका नाम शेंजन इसलिए है कि वहाँ पर एक कंट्री है लग्जमबर्ग, जो उन 29 देशों में से एक है जिसकी बॉर्डर आपको जर्मनी और france से लगी हुई मिलेगी। लग्जमबर्ग में एक विलेज है जिसका नाम है शेंजन, जहाँ पर ये अग्रीमेंट साइन किया गया था 1985 में, शेंजन अग्रीमेंट। इसीलिए उस अग्रीमेंट के नाम पर ही इस वीज़ा का नाम पड़ा है schengen visa. और अभी हाल ही में france ने डिजिटली schengen visa देना शुरू कर दिया है। उसका भी एक रीज़न है, वो ये कि इस साल समर ओलंपिक्स जो होंगे वो पेरिस होस्ट करेगा, पेरिस में यानी france में, तो बहुत सारे लोगों को आना जाना होगा, इसलिए उन्होंने डिजिटली schengen visa देना शुरू कर दिया है। Gulf Cooperation Council has signed a free trade agreement with which country? सबसे पहले गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल के बारे में जानते हैं। ये एक ग्रुप है जिसमें छः गल्फ कंट्रीज आती हैं, जो हैं Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar, Saudi Arabia और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स। इन छः देशों को मिला के गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल बनता है और इसके हेडक्वार्टर्स हैं सऊदी अरेबिया की कैपिटल रियाद में। और हाल ही में इन्होंने साउथ कोरिया के साथ एक फ्री ट्रेड अग्रीमेंट साइन किया है। साउथ कोरिया जिसकी कैपिटल है सियोल और यहाँ के प्रेसिडेंट हैं युन सुक योल।
Which country has declared the snow leopard Panthera uncia as its national symbol? Snow leopard को अपना नेशनल सिंबल डिक्लेयर किया है kyrgyzstan ने। kyrgyzstan जो एक टाइम पर यूएसएसआर का पार्ट हुआ करता था, फिर 1991 में यूएसएसआर के डिसइंटीग्रेशन के बाद ये टूटकर अलग देश बन गया kyrgyzstan, जिसकी कैपिटल है बिश्केक। अब जैसे आपको kyrgyzstan का पता चल गया, वैसे ही india के भी कुछ नेशनल सिंबल्स देख लेते हैं, क्योंकि वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। जैसे india की नेशनल बर्ड है peacock, national animal royal Bengal tiger, national anthem Jana Gana Mana, national song Vande Mataram, national flower lotus, national currency Indian rupee, national reptile king cobra, national flag तिरंगा, national calendar Saka calendar, national sentence Satyamev Jayate, national river Ganga, national tree Indian banyan tree, national aquatic animal Ganges river dolphin, national sport, ये ध्यान रखना कि india का कोई भी नेशनल स्पोर्ट नहीं है, national fruit mango, national heritage animal Indian elephant. जब नेशनल एनिमल पूछा जाए तो रॉयल बंगाल टाइगर है, लेकिन हेरिटेज एनिमल है इंडियन एलिफेंट। इसके अलावा आपको ये भी पता होना चाहिए, जैसे महात्मा गांधी को फादर ऑफ द नेशन बोला जाता है, ऐसा कहीं ऑफिशियली रिटन डॉक्यूमेंट में नहीं है, तो ये एज अ रिस्पेक्ट उन्हें टाइटल दिया हुआ है, लेकिन असल में india का कोई भी फादर ऑफ द नेशन नहीं है। The government of India has decided to end the free movement regime with which country? India ने आज से कई साल पहले 1968 में myanmar की गवर्नमेंट के साथ एक अग्रीमेंट साइन किया था फ्री मूवमेंट रिजीम का, जिसमें india और myanmar के लोग एक दूसरे के देशों में 40 किलोमीटर तक अंदर जा सकते थे, लेकिन फिर 2004 में इसे घटाकर 16 किलोमीटर कर दिया गया, जिसके बाद अब तक भी india के लोग 16 किलोमीटर myanmar के अंदर तक चले जाते थे फ्री मूवमेंट रिजीम के अंडर, और वैसे ही myanmar के लोग 16 किलोमीटर अंदर india में आ जाते थे। लेकिन जब से myanmar में तख्ता पलट हुआ है और मिलिट्री गवर्नमेंट ने पूरा कंट्रोल अपने हाथ में ले लिया है, तो धीरे-धीरे करके वहाँ से लोग भागकर india में आ रहे हैं। इलीगली माइग्रेशन india में बहुत ज़्यादा होती जा रही है, इसलिए india की गवर्नमेंट ने myanmar के साथ की फ्री मूवमेंट रिजीम को सस्पेंड कर दिया है। वैसे देखा जाए तो myanmar india की 4 स्टेट्स के साथ बॉर्डर शेयर करता है। सबसे पहले अरुणाचल प्रदेश, फिर नागालैंड, फिर मणिपुर और फिर मिजोरम। टोटल 1643 किलोमीटर लंबा ये बॉर्डर है, जिसे इंडियन गवर्नमेंट अब फेंस करना चाहती है। अब आप मेरे को कमेंट में लिखकर बताइए कि india सबसे लंबा बॉर्डर कौन सी कंट्री के साथ शेयर करती है, और उसका आंसर myanmar नहीं है, तो आप मेरे को कमेंट में करके बताइए सही आंसर। ओके गाइस, तो ये आपके 10 क्वेश्चन हो चुके हैं इस पार्ट के, जनवरी मंथ के current affairs के। इससे पहले 2 वीडियो और आ चुकी हैं, एक वीडियो हो गई, 3 वीडियो हो चुकी हैं। अच्छे से इनका रिवीजन करना, मन लगा के पढ़ाई करना, and I will see in the next class.